हेलो दोस्तों, मैं साक्षी वर्मा आपका फिर से स्वागत करती हूँ एक बार अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक और नई रेसिपी, सूखी अरवी बनाने की। तो ये हम बिना ग्रेवी वाली बनाने वाले हैं दोस्तों। ये बड़ी यम्मी सी और बड़ी टेस्टी लगती है। तो आप भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा और खाकर देखिएगा कि ये कितनी यम्मी लगती है खाने में। तो आज हम नया तरीका अपनाने वाले हैं यहाँ पे। तो चलिए अब हम इनको बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे ली है अरवियाँ और इनको मैंने उबाल लिया है दोस्तों। ये देखिए बड़ी अच्छी सी उबली हैं और इनका हम छिलका कर देते हैं अलग। तो देखिए मैंने इनका छिलका अलग कर दिया है। आपको भी इसी तरीके से इनको तैयार कर लेना है। और अब देखते हैं इनको छौंकने के लिए हमने क्या लिया है। तो मैंने यहाँ पे हरी मिर्च ली है। आप चाहें तो इन्हें किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। प्याज लिया है कटा हुआ, आधा नींबू लिया है, बारीक कटा लहसुन लिया है, अदरक के लच्छे लिए हैं। आप चाहें तो नींबू एक भी ले सकते हैं अगर आपको पसंद है तो। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे लगभग आधा कप ऑयल लिया है और उसमें मैं आधा चम्मच अजवाइन डाल रही हूँ। और अजवाइन को डालने के बाद आधा चम्मच मैं इसमें राई डाल रही हूँ और साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी लहसुन। तो दोस्तों गैस को हमें लो फ्लेम पर रखना है और इसको हमें हल्का सा सुनहरा कर लेना है लहसुन को और इसको हल्का सा हम चलाते भी रहेंगे। तो देखिए ये हल्का सा सुनहरा हो गया है। तो सुनहरा होने के बाद हमें इसमें प्याज डालनी है बारीक कटी हुई। और प्याज डालने के बाद हम साथ ही इसमें अदरक के जो लच्छे थे उनको भी डाल देंगे और इनको हल्का सा चला देते हैं। तो याद रखिए दोस्तों, गैस को हमें लो फ्लेम पर ही रखना है और इसको प्याज को सुनहरा होने से पहले ही हमें इसमें मसाले ऐड करने हैं। तो नमक लेते हैं स्वाद अनुसार और हल्दी लेंगे आधा चम्मच, धनिया पाउडर है एक चम्मच और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। तो इनको हम चला देंगे ताकि ये हल्के से पक जाएं। तो देखिए मैंने इनको चला दिया है। गैस को लो फ्लेम पर ही रखना है, हाई नहीं करना है बिल्कुल भी। और लास्ट में आप जो आप मसाला पसंद करते हो, सब्जी मसाला, आप वह डाल सकते हैं, चना मसाला भी डाल सकते हैं, मीट मसाला भी डाल सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं इसको चला देती हूँ और इसको हल्का सा पका लेंगे। तो ये बड़े अच्छे से पक गए हैं। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी अरवी। और अरवी को ऐड करने के बाद अब हमें इनको मिक्स करना है, यानी कि मसाले जो हैं वो अरवियों में अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए। तो आप इनको अच्छे से चलाते रहिएगा। तो ये देखिएगा ये इन मिक्स हो गए हैं। और लास्ट में हम इसमें डाल देते हैं नींबू, बीज को हम निकाल देंगे। और याद रखिएगा गैस को हम कर देंगे बंद। तो नींबू डालने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ हरा मिर्च। आप चाहें तो बारीक कट करके भी इसमें डाल सकते हैं। और अब हम इनको कर देंगे मिक्स। तो मैंने इनको देखिए दोस्तों मिक्स कर दिया है। तो यहाँ पे हमारी अरवी बनकर तैयार हो गई हैं दोस्तों, ये देखिएगा। तो चलिए अब हम इन्हें सर्विंग के लिए निकाल लेते हैं।
तो मैंने तो अरवियों को सर्विंग के लिए निकाल लिया है दोस्तों। आप देख सकते हैं बड़ी ही यम्मी सी बनकर तैयार हुई हैं यहाँ पर। आप भी इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाइएगा अरवियों को। और दोस्तों, आप इन्हें पूड़ियों के साथ खाएं, पराठों के साथ खाएं, चपाती के साथ खाएं, सबके साथ यह बहुत ही यम्मी लगने वाली हैं। तो दोस्तों, आपको अरवी बनाने की ये रेसिपी कैसी लगी एक बार ज़रूर बताइएगा और आप एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो दोस्तों चलिए अब हम मिलते हैं एक नई रेसिपी में एक नई वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए बाय दोस्तों।